बला ऐसा कौन नहीं चाहेगा कि उसकी कार हवा में उड़े और ट्रैफिक की समस्या से उसे निजात मिले। ये सोचने में एक सपने की तरह लग रहा होगा और वाकई इसमें यकीन करना भी उतना ही मुश्किल है। लेकिन स्लोवाकिया की एक फर्म की माने तो ये संभव है। दरसल उनका कहना है कि ये कार अगले सिर्फ दो सालों में सड़क पर होगी। ये कार बनी तो आपको ट्रैफिक की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। इतना ही नहीं। फर्म ने इस कार को नाम भी दे दिया है एरो मोबिल। ये सिर्फ एक टेंट पेट्रोल में आसानी से 430 मील का सफर पै कर सकेगी। इसकी खोबी ये है कि हवा में उड़ते समय इसके दो विंग्स पहले रहेंगे। जबकि सडक पर आप इसे आसानी से फोल्ड कर सकते हैं। इस कार को बनाने वालों का ये भी कहना है कि फ्लाइंग कार वरतमान समय में कार और प्लेन के लिए उपलब इंफ्रास्ट्रक्चर में ही ओपरेट की जा सकेगी। फार्म के मताबिक ये कार आसानी से स्टेंडर्ड पार्किंग स्पेस में फिट हो सकेगी। फार्म की माने तो ये कार फाइनलाइज हो चुकी है। और अक्टूबर 2014 से एक तुम असली फ्लाइट कंडीशन में इसकी बराबर फ्लाइट टेस्टिक की जा रही है। आपको बता दे फार्म ने इस कार का वीडियो भी रिलीज किया है जिसमें ये शहर की गलियों में दोड़ते हुए हवा में उड़ जाती है। वीडियो के साफ तोर पर देखा जा सकता है कि एरो मॉबिल तमाग करे की खूबियों से लैस है। बताते चले कि एरो मॉबिल के प्रवक्ता का ये भी कहना है कि अब 1990 से उड़ने वाली कार का कॉंसेप्ट डवलब कर रहे है। हमारा पहला मॉडल बहुत ही अजीब दिखता था और उसे बराबर इस्तमाल करने में दिक्कत आ सकती थी। बहराल ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि ये कार कितनी कारगर साबित होती है। नेक्स टाइट न्यूस के लिए चीनू की रिपोर्ट।